हेलो दोस्तों, जय माता दी, कैसे हो आप सब। आज की इस वीडियो में मैं आपको मास्टर कैंडल सिखाने वाला हूँ डिटेल में। वीडियो को एंड तक देखो, आपको मास्टर कैंडल में जितने भी डाउट है सभी डाउट मैं आपके क्लियर कर दूंगा। मास्टर कैंडल एक ऐसी कैंडल होती है जो कि ये मार्केट में आपको बहुत बार बनती हुई दिखेगी। और देखो, अगर ये पैटर्न आपको चार्ट में कम से कम दस बार दिखता है तो उसमें से आठ बार या सात बार तो पक्का प्रॉफिट देगा ही देगा। लेकिन इससे पहले आपको समझना पड़ेगा कि ये बनता कैसे है और काम कैसे करता है, ट्रेड कैसे करना है, ठीक है, इसके पीछे लॉजिक क्या है, ये सब समझना ज़रूरी है। और इसके अलावा टाइम फ्रेम क्या होना चाहिए, टाइम फ्रेम होना चाहिए पंद्रह मिनट, ठीक है। इसे आपको पंद्रह मिनट पे एनालाइज करना है, ठीक है, और पाँच मिनट पे जाके ट्रेड करना है। चाहो तो आप पंद्रह मिनट पे भी ट्रेड कर सकते हो, लेकिन आप चाहो तो पाँच मिनट पर भी ट्रेड कर सकते हो। दोस्तों मैं आपको इतना बता रहा हूँ कि इस कैंडल को सीखने के बाद प्रॉपर एनालाइज करके इस कैंडल को सीख जाते हो और इसे सही से ट्रेड करते हो तो ये कैंडल आपको ट्रेडर बना सकती है। क्योंकि दोस्तों ये कैंडल बहुत पावरफुल भी होती है और अक्सर लोग इसी को यूज करते हैं, या तो मास्टर कैंडल यूज करते हैं या तो इनसाइड कैंडल यूज करते हैं। जैसे कि आपको पता है कि मैंने इससे पहले वाली वीडियो में इनसाइड पैटर्न के बारे में बता दिया है कि कैसे कैसे हमने ट्रेड किया था और मुझे कैसे कैसे प्रॉफिट हुआ और कैसे आप कर सकते हो। लेकिन आज की इस वीडियो में आपको मास्टर कैंडल को सिखाने वाला हूँ, ठीक है, कि मास्टर कैंडल होती क्या है, कैसे काम करेगी। अब हम चलते हैं, सीखते हैं इस कैंडल को और देखते हैं लाइव चार्ट पे कि कैसे दिखेगी और कैसे आपको ट्रेड करना है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम सीखते हैं कि ये कैंडल कैसे दिखाई देगी, ठीक है। तो देखो भाई लोग, बस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा, एंड तक बिना स्किप किए। देखो यहाँ पे मास्टर कैंडल दोस्तों आपको कुछ ऐसे दिखाई दे सकती है। यहाँ पे कंडीशन क्या है मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। देखो सबसे पहला तो यहाँ पे आपको एक ऐसी कैंडल बनती हुई, फर्स्ट वाली कैंडल आपको काफ़ी बड़ी बनती हुई दिखेगी। अब यहाँ पे जो फर्स्ट वाली कैंडल है ये रेड भी हो सकती है और ग्रीन भी हो सकती है, लेकिन यहाँ पे कंडीशन क्या है कि फर्स्ट वाली कैंडल के हाई रेंज को आपको ऐसे मार्क कर लेना है, ठीक है। और अगर इसके बीच में चार कैंडल बनती है, चार कैंडल, एक हो गई, दो हो गई, तीन हो गई, चार, मिनिमम चार कैंडल होनी चाहिए इस वाली फर्स्ट वाली कैंडल के हाई लो के रेंज के अंदर में। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा है कि यहाँ पे चार कैंडल से ज़्यादा है, अगर ज़्यादा है तो और अच्छा है, लेकिन कम से कम चार कैंडल होनी चाहिए। आपको ये कैंडल दोस्तों कई प्रकार से दिखेगी, अभी मैं आपको चार्ट पे दिखाऊंगा कैसे आपको ट्रेड करना है। लेकिन यहाँ पे समझो, ये कैंडल बनने के बाद मार्केट किधर भी ब्रेक कर सकती है, ऊपर या नीचे। तो अगर ये बॉटम पे बन रही है जहाँ पे सपोर्ट है, अगर वो वहाँ पे बन रही है कैंडल, तो 80% चांस है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकती है, यानी कि यहाँ से रिवर्सल हो सकता है अगर ये सपोर्ट बनती है तो। लेकिन अगर यही आपको टॉप पे दिखती है तो वहाँ से मार्केट नीचे गिर सकती है। और यहाँ पे आपको एक बात ध्यान रखना है कि ये साइड बेज मार्केट में दोस्तों काम कम करेगी, लेकिन आपको साइड बेज मार्केट में कैसे ट्रेड करना है अभी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे इतना क्लियर हुआ कि ये फर्स्ट वाली कैंडल के अंदर में इसके हाई लो के रेंज के अंदर में कम से कम चार कैंडल इसके अंदर में होना चाहिए, ठीक है। अब इसके बाद अगर ये ब्रेक करती है ऊपर की तरफ तो आपको एंट्री कैसे लेना है अभी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे एक एग्जाम्पल और देख लो। अगर जिन लोगों को ये नहीं पता है कि कैंडल क्या होती है, कैसे काम करती है, तो दोस्तों आप जाके मेरे चैनल पे चेक कर सकते हो। मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है फुल कैंडल स्टिक का, यानी कि जितनी भी कैंडल स्टिक है मैंने दोस्तों आपको उसमें सभी कैंडल को सिखाया हुआ है। बिल्कुल जीरो से एडवांस लेवल में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी मेरे चैनल पे, आप जाके वहाँ पे कैंडल को सीख सकते हो। लेकिन यहाँ पे इस कैंडल को समझो पहले। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ मास्टर कैंडल, और जैसे मैंने आपसे कहा कि फर्स्ट कैंडल ग्रीन और रेड भी हो सकती है। अब इसके बीच में कितना रहेगा, चार कैंडल। देखो यहाँ पे एक है, दो, तीन, चार, अब ये चार हो गई, ठीक है। चार के बाद भी और आगे कैंडल हो सकती है, लेकिन कम से कम चार कैंडल होनी चाहिए। इसके बाद देखो यहाँ पे ब्रेकआउट दिया है इस कैंडल ने। यहाँ पे जो कैंडल ब्रेकआउट कर रही है दोस्तों, ये कैंडल स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए। अगर ये कैंडल कमज़ोर है तो यहाँ पे डाउट हो सकता है कि मार्केट यहाँ पे ब्रेक जो कर रही है फेल हो जाए, लेकिन अगर ये स्ट्रॉन्ग है तो काफ़ी तेज़ी से ऊपर जा सकती है। तो चार्ट पे दिखाता हूँ कि कैसे आपको एंट्री लेना है, स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाना है, टारगेट कैसे रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम चलते हैं चार्ट पे। वैसे तो आपको दिख रहा है कि मार्केट काफ़ी नीचे गिरने के बाद यहाँ पे क्या किया है, ब्रेकआउट किया है नीचे की तरफ, यानी कि यहाँ पे ये बॉटम पे बना, ये पैटर्न तो सपोर्ट बना बट नीचे की तरफ ब्रेकआउट कर दिया। देखो यहाँ पे क्या हुआ है, फर्स्ट कैंडल क्या है, एक ग्रीन कैंडल है। अब देखो यहाँ पे जो फर्स्ट कैंडल है इसकी जो बॉडी है दोस्तों, बॉडी छोटी भी हो सकती है और बड़ी भी हो सकती है, लेकिन आपको इसके हाई और लो को मार्क कर लेना है, ठीक है, ऐसे करके जैसे कि यहाँ पे हमने किया हुआ है। अब देखो इस कैंडल के अंदर में जो चार ये कैंडल हैं दोस्तों, इन चारों कैंडल का जो शैडो है यानी कि जो बीक है फर्स्ट वाले कैंडल के हाई लो के अगर बाहर है भी तब भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन चारों कैंडल का ओपनिंग क्लोजिंग इसके अंदर में होना चाहिए, रेंज के अंदर में, ठीक है। इसके बाद अगर यहाँ पे ब्रेकआउट करती है तो आपको कैसे ट्रेड लेना है, देखो यहाँ पे जैसे कि आपको दिख रहा है दोस्तों, यहाँ पे इस वाली कैंडल ने ब्रेकआउट दिया है, ठीक है, और ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल है, लेकिन आपको यहाँ पे ब्रेकआउट होते ही तुरंत एंट्री नहीं लेना है। देखो यहाँ पे क्या हुआ, इस वाली कैंडल ने जैसे ब्रेकआउट दिया तो आपको तुरंत एंट्री नहीं लेना है। आपको एंट्री कब लेना है दोस्तों, देखो यहाँ पे, यहाँ पे दोस्तों आपको यहाँ पे एंट्री लेना है। जैसे कि देखो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, ये देखो यहाँ पे मैं आपको सब दिखाऊंगा, ठीक है। जैसे कि आपने दोस्तों एंट्री कहाँ पे लिया, एक मिनट रुको, ए ये रही, हाँ आपने एंट्री कहाँ लिया, यहाँ पे। आपको यहाँ पे ये भी देखना होता है कि कैंडल का बिहेवियर क्या है, कैंडल स्ट्रॉन्ग है या नहीं है। जो कैंडल इसके लो को ब्रेक कर रही है, यहाँ पे देखो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल है, तो यहाँ पे तो एंट्री बनती है, तो आपको यहाँ पे एंट्री लेना है। और जो स्टॉप लॉस है आपका वो कहाँ तक रहेगा, देखो यहाँ पे जो कैंडल ब्रेकआउट किया है, अगर वो कैंडल काफ़ी बड़ी है तो दोस्तों उसकी हाई पे आपको हो जाएगा एस एल यहाँ पे, ठीक है।
लेकिन अगर छोटी है तो दोस्तों आपको यहाँ पे जो फर्स्ट कैंडल है उसके हाई पे आपका एसएल रहेगा। और जो टारगेट है दोस्तों आप कैसे इसे डिसाइड करेंगे, देखो यहाँ पे मैं आपको ये भी बता देता हूँ, ठीक है, कि आपको टारगेट को कैसे डिसाइड करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको ये भी दे-, देखना होता है कि मार्केट ने इससे पहले कहाँ पे सपोर्ट लिया था। देखो यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे मैंने चार्ट को छोटा किया, ठीक है। इसके बाद देखो क्या हुआ है, यहाँ पे एक सपोर्ट बना है। देखो यहाँ पे एक बार मार्केट ने सपोर्ट लिया था, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम यहीं पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन डाल देंगे, ठीक है, कुछ ऐसे करके। देखो यहाँ पे ये करके एक मिनट को ये, ये, ये यहाँ पे सपोर्ट है, ठीक है। अब यहाँ पे हमने डाल दिया, ठीक है। इसके बाद हम दोस्तों फिर से यहाँ पे चलते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ दोस्तों, यहाँ पे आपको दिख रहा है साफ साफ, देखो ये कि यहाँ पे आपने एंट्री ली और यहाँ पे आपको दिख रहा है कि यहाँ पे एक सपोर्ट लाइन है। आपको पहले से पता है क्योंकि आपने पास्ट के चार्ट को देख के यहाँ पे सपोर्ट लाइन डाली हुई है, यानी कि मार्केट यहीं तक आ सकती है, इसके बाद ये फिर से रिवर्स हो सकती है। तो अगर आपकी एंट्री यहाँ पे हो गई तो आपका टारगेट क्या हो जाएगा, यहाँ तक, यहाँ तक आपको टारगेट अपना रखना है। अगर यहाँ पे आपको कन्फ्यूजन होती है कि मेरा टारगेट कितना है तो यहाँ पे आप इसे भी नाप सकते हो कि कितना पॉइंट मिल रहा है आपको। जैसे कि यहाँ पे आ जाना है आपको, यहाँ से आपको लेना है शॉर्ट पोजीशन, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे गया मैं, यहाँ पे आपने ली एंट्री, ठीक है, ये देखो, और यहाँ से आपको ऐसे करके कुछ करके जहाँ पे आपका एसएल है यहाँ पे आपको रखना है और आपका टारगेट कहाँ है, यहाँ पे। स्टॉप लॉस काफ़ी ज़्यादा बड़ा बन रहा है तो आप इसे छोटा भी कर सकते हो, ठीक है, जितना छोटा रहेगा उतना अच्छा रहेगा। यहाँ पे आपने इसके लो पे यहाँ पे रखा स्टॉप लॉस और इस सपोर्ट तक हो गया आपका टारगेट। देखो यहाँ पे कितना मिला हुआ टारगेट, 331 पॉइंट, यहाँ से लेके यहाँ तक 331 पॉइंट है, यानी कि आपको 330 पॉइंट मिला हुआ है। इसके बाद अगर मान लो कि मार्केट ऊपर जाती है, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे देखो मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे दोस्तों मैंने पहले से ही यहाँ पे ढूंढ के रखा हुआ है। देखो दोस्तों आपको ये कैंडल चार्ट पे डेली दिखेगी, बस आपको इसे ढूंढना सीखना है। जैसे कि यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक रेड कैंडल बड़ी सी है। इसके बाद देखो इसके बीच में इसकी हाई लो की रेंज में क्या है, 1 2 3 4 5 6, यानी कि यहाँ पे 4 कैंडल से ज़्यादा है। तो ये क्या हुआ, ये मास्टर कैंडल हो गई। लेकिन अब यहाँ पे एंट्री कैसे लेना है, देखो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले देखो कि ये एक सपोर्ट पे बना हुआ है पैटर्न। देखो ये अगर ये सपोर्ट बनने के बाद ऊपर की तरफ ब्रेकआउट करती है तो यहाँ से ये चांस ज़्यादा रहता है कि बहुत बड़े-बड़े मूव मिलेंगे। जैसे कि देखो यहाँ पे आपको दिख रहा है साफ-साफ कि यहाँ पे पैटर्न बना, इसके बाद देखो यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ। किसी भी कैंडल का अगर शैडो बाहर है, यहाँ पे फर्स्ट वाले की हाई रेंज के लो के अंदर में नहीं है, बाहर है, तब भी दोस्तों चलेगा, लेकिन इसका ओपनिंग क्लोजिंग इसके अंदर में होना चाहिए, ठीक है। अब इसके बाद देखो अगर यहाँ पे ब्रेकआउट करता है, ठीक है, यहाँ पे जो कैंडल ब्रेकआउट कर रही है आपको इस पे एंट्री नहीं लेना है। यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया था, जैसे कि यहाँ पे देखो दोस्तों, यहाँ पे एक क्या है, यहाँ पे रेजिस्टेंस है, यहाँ से मार्केट नीचे गिर सकती है। तो यहाँ पे अगर ये ब्रेकआउट करती है तो आप यहाँ पे वेट करोगे, जैसे यहाँ पे इस वाले सपोर्ट को ब्रेकआउट करेगा, यानी कि ये जो यहाँ पे रेजिस्टेंस है जैसे इसे ब्रेक करेगा दोस्तों आप यहाँ पे एंट्री बनाओगे, ठीक है। यहाँ पे आप बाय करोगे, यहाँ पे इसने ब्रेकआउट किया, यहाँ पे आपने बाय किया, और आपका टारगेट दोस्तों कहाँ तक है, यहाँ तक है। और आपने टारगेट को कैसे डिसाइड किया, टारगेट को दोस्तों आपने कुछ ऐसे यहाँ पे सपोर्ट को यहाँ पे देख के डिसाइड किया। यहाँ पे देखो ये रहा रेजिस्टेंस, इसी की वजह से दोस्तों मार्केट यहीं से डाउन में आना शुरू हो गई। देखो यहाँ पे यहाँ से बहुत हाई मूव मिला, लेकिन यहाँ से जाके ये मूव यहाँ पे हल्का हो गया क्योंकि यहाँ पे रेजिस्टेंस था। तो आपका फर्स्ट टारगेट क्या रहेगा, यहाँ तक, ठीक है। अब देखो मान लो दोस्तों आपने यहाँ पे एंट्री ली, तो आप ऐसा कहाँ रखोगे, एसएल दोस्तों सिंपल सा, अगर यहाँ पे आपको ये काफ़ी बड़ी कैंडल दिख रही है जो ब्रेकआउट किया है, तो दोस्तों आप इसके आधे पे यहाँ पे यहाँ पे आप अपने हिसाब से आपका कैपिटल छोटा है तो आप अपना एसएल छोटा रखो, लेकिन अगर आपका कैपिटल बड़ा है और यहाँ पे कैंडल भी छोटी है तो आप चाहो तो अपना स्टॉप लॉस बड़ा रख सकते हो। लेकिन अगर यहाँ पे आपको ऐसी सिचुएशन दिखती है तो आपको यहाँ पे अपना एसएल छोटा रखना है, ठीक है। और जैसे मान लो दोस्तों यहाँ पर भी देखो, यहाँ पर ये पैटर्न बना, यहाँ पे देखो क्या हुआ है। यहाँ पे एक बात और भी ध्यान दीजिएगा कि 100% ये पैटर्न काम नहीं करेगा। मैं आपको दोस्तों यहाँ पे पहले ही बता देता हूँ भाई, देखो स्टॉक मार्केट में 100% कुछ भी काम नहीं करेगा भाई, ठीक है। तो यहाँ पे ये इसका एक्यूरेसी कितना है, 80% 70%, मतलब कि अगर आप 10 ट्रेड लेते हो तो उसमें से 10 ट्रेड नहीं तो 8 ट्रेड 7 ट्रेड में प्रॉफिट होगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देखो, यहाँ पर दोस्तों आपको एक ग्रीन कैंडल दिख रही है। फिलहाल दोस्तों यहाँ पे जिसमें मैंने आपसे कहा था कि इसकी बॉडी छोटी बड़ी हो सकती है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है दोस्तों फर्स्ट वाली कैंडल का हाई लो आपको मार्क करना है, ठीक है। इसके बाद देखो दोस्तों यहाँ पे इसके अंदर में 4 कैंडल से ज़्यादा है, 1 2 3 4, लेकिन यहाँ पे चौथी कैंडल ने ब्रेकआउट करने की कोशिश किया, लेकिन यहाँ पे ब्रेकआउट फेल हो गया। जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा है कि यहाँ पे इसने नीचे की तरफ ब्रेकआउट दिया। अगर सपोर्ट इसके आसपास में है दोस्तों, जहाँ पे ब्रेकआउट हो रहा है इसके आसपास में सपोर्ट है, तो आपको यहाँ पे एंट्री नहीं लेना है, क्योंकि यहाँ पे सपोर्ट है तो दोस्तों मार्केट यहाँ से फिर से ऊपर जा सकती है, यानी कि ये ब्रेकआउट फेल हो सकता है, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है। जैसे कि आपको दिख रहा है दोस्तों यहाँ पे ये ब्रेकआउट देखो क्या हुआ है, फेल हो गया है। अगर आप दोस्तों यहाँ पे एंट्री लेते तो आपका यहाँ पे लॉस हो जाता, लेकिन यहाँ पे अगर आपने पहले से यहाँ पे सपोर्ट को देखा होता कि यहाँ पे सपोर्ट है तो आप यहाँ पे एंट्री नहीं लेते। लेकिन आपको अगर जहाँ दिखता है कि मार्केट काफ़ी देर तक दोस्तों ऐसे क्या कर रही है, साइड वेज है, यहाँ पे कंसोलिडेशन कर रही है, तो आपको दोस्तों यहाँ पे इसके हाई लो को ऐसे मार्क कर लेना है। जब भी ये ब्रेकआउट दे तो आपको यहाँ पे एंट्री लेनी है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है कि देखो ये ब्रेकआउट बहुत गजब का दिया है। अगर आप ऐसे दोस्तों डेली चार्ट पे ढूंढोगे तो आपको बहुत सारे पैटर्न दिखेंगे। जैसे कि यहाँ पे देखो दोस्तों, यहाँ पे ये वाला पैटर्न क्यों फेल हुआ, देखो यहाँ पे मैं आपको कुछ दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो क्या हुआ है कि ये जो चौथी कैंडल है देखो दोस्तों यहाँ पे आपको साफ साफ दिख रहा है कि यहाँ पे सेलिंग प्रेशर ज़्यादा है। देखो इसमें भी यहाँ पे सेलिंग प्रेशर ज़्यादा है, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी। कैंडल दोस्तों बार बार आपको बता रही है कि मैं कभी भी यहाँ से रिवर्स हो सकती हूँ, क्योंकि यहाँ पे सेलिंग प्रेशर ज़्यादा है। यहाँ पे कैंडल दोस्तों आपको खुद बता रही है, यानी कि आपको कैंडल का बिहेवियर देखना है कि कैंडल क्या बताना चाह रही है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आपको साफ साफ दिख रहा है, यहाँ पे दोस्तों ये कैंडल, ये कैंडल और ये कैंडल यहाँ पे आपको साफ-साफ बता रही है कि अभी सेलिंग प्रेशर ज़्यादा है, इसलिए यहाँ पे आपको ट्रेड नहीं लेना चाहिए। इसके बाद देखो यहाँ पे दोस्तों मार्केट नीचे गिर गई। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, ठीक है।